दमो जिले में नलकूप खरनन पर रोक से सम्मंदित आदेश को निरस्त करने इमंग नलकूप खरनन की अनुमती प्रदान करने की मांग कुलेकर सुधात मलिया के साथ अनेक लोग जिला कलेक्टेट कारले पहुँचे दमो के किसान ग्रामी ने पहुँचे और उनके द्वारा औसत वर्षा होने के कारण फसलों को सुचाई की आवश्यक्ता का हवाला दिया गया साथी अपने खेतों में नवीन नलकूप खरनन करने की मांग भी की गई ऐसे में सभी के द्वारा प्रशाशन द्वारा लगाई गई रोक को नरस्त कर उन्हें नवीन नलकूप खरनन की अनुमती प्रदान किये जानी की मांग है कलेक्टर के नाम सोपे के गयापन में की गई बिर रिपोर्ट एसी एन नियूज आज हम लोग यहाँ पूलता पटेयागर के जो किसान है उन सब के साथ आए थे यहाँ कि जो सीमान किसान है उनको नलकूप पर पहन अभी लगाया गया उसके अंदर छूटी गया यह इसलिए भी जरूरी है कि जो सीमान किसान है जिसकी भूमी दो एकर से सारे ती निकल की है उसको यही समय मिलता है कि जहां पर वो बड़ी मशीन अपने हां ले जा सकता है और नलकूप खनन करा सकता है इसमें दूसरी बात यह भी है कि कबिलधारा का कौन अगर उसके जमीन के सौ मीटर के पास है जो कि किसी दूसरे किसान का पहले हो चुका है तब भी उसे नलकूप खुदने की अनुमती नहीं होती है जनपत से और उसको कोई सबसीडी भी नहीं मिलती है तो इसलिए भी जरूरी हो जाता है कि अगर उसके पास उसने साधन बनाया है तो उसे नलकूप खनन करने की इजाज़त दी जाया है यह जानते हुए कि बंदिलकंड शेतर में सभी ब्लॉकों में जलिस्तर बहुत तेजी से गिर रहा है परन्तू किसान का भी यह हक है खास किसान का जिसकी तीन एकर से कम की जमीन है जब फसलों के समय वह अपने गारी अंदर नहीं ले जा सकता है तो इस समय जब फसल कटने के बाद उसको नलकूप खनन करने की इजाज़त दी जाए इसमें कुछ बंदिशें हो सकती है कि उस समय वह अपनी मोटर नहीं डाले या मोटर डालने का समय बाद में हो इस तरह की बात तो हो सकती है फ़रन तो इस बात नलकूप खनन से अगर वह वंचित रह जाए तो उसको बारिश हो दूसरी फसल के समय अपनी फसल का नुकसान करने के बाद ही यह मौका लग पाएगा हमारा निवेदान इसलिए क्लेक्टर स आप से था कि प्रक्राण को देखते हुए वह इसके अंदर इजाज़त दें और इस पर अवलोकल करें सुर्च स्वेक्राइब चैज़त लसा बत्स लेगे अबसाइब पार के हम्हेंग करना कि दिछ नहीं है नहीं होने युद्न का में और न Matea वीक बारीन कोनी किव API यह चैचाहिआएथ आप धम चैशक्या सब्सने कि अब्गशाएब भी नहीं competent इस तरह है पर उन्होंने कोई का है कि SDM स्टर पर केश बाई केश देखेंगे